So students, pre fertilization के इवेंट्स तो हमने देख लिए, अब हम डिस्कस करते हैं फर्टिलाइजेशन के इवेंट्स। यहां पर एक टर्म तो आपने नहीं सुना, यहां पर फर्टिलाइजेशन टर्म तो आपने सुना है, लेकिन एक दूसरा टर्म यूज होता है जिसे हम कहते हैं सिनगैमी। ठीक है, गैमी मतलब फ्यूजन। ठीक है, तो गैमेट्स का फ्यूजन की बात हो रही है यहां पर, तो fusion of male and female gametes को हम बोलते हैं सिनगैमी, और ये फर्टिलाइजेशन भी टर्म इसके लिए यूज हो सकता है। ठीक है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। सिनगैमी कभी वर्ड आए तो वो फर्टिलाइजेशन के साथ इंटरचेंजेबली वो वर्ड यूज हो सकता है। यहां पर जो फर्टिलाइजेशन होता है ऑर्गेनिजम्स में दो तरीके से हो सकता है। एक तो हो सकता है कि बॉडी के आउटसाइड हो फर्टिलाइजेशन। अगर बॉडी के आउटसाइड फर्टिलाइजेशन होना है तो मेल और फीमेल गैमेट्स को क्या करना पड़ेगा, अपने गैमेट्स को रिलीज करना पड़ेगा किसी मीडियम के अंदर, और वो मीडियम क्या हो सकता है, वाटर हो सकता है। एग्जाम्पल ले लेते हैं। एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं फ्रॉग का। तो फ्रॉग के केस में क्या होता है कि फ्रॉग के जो फीमेल एग सेल्स हैं, एग सेल्स जो हो गए वो फ्लोट करते हैं पानी में, और मेल्स आकर उनके ऊपर अपने स्पर्म्स जो है क्या करते हैं, बहुत सारे मल्टीपल स्पर्म्स वो उनके ऊपर एक तरीके से रख देते हैं। तो जब वो पानी में वो स्पर्म्स जाते हैं तो अल्टीमेटली वाटर में वो फर्टिलाइजेशन होता है। It is not happening inside the female body. लेकिन जब फर्टिलाइजेशन इनसाइड दी बॉडी हो तो उसको हम कहते हैं internal fertilization. Internal fertilization plants के रिस्पेक्ट में ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म्स, इन सभी में हो सकता है। क्लियर? लेकिन थैलोफाइट एल्गा जो कैटेगरी है वहां पर आपका क्या होगा, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा। वाटर रिक्वायरमेंट, वाटर रिक्वायरमेंट होना एक अलग चीज है और इंटरनल फर्टिलाइजेशन होना अलग चीज है। वाटर रिक्वायरमेंट का मतलब हुआ कि भाई मेल गैमेट्स मोटाइल होते हैं और उन्हें मूव करने के लिए एक मीडियम चाहिए, लेकिन फीमेल गैमेट बॉडी से बाहर आई तो फिर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा, लेकिन इंटरनल के केस में भी वाटर का रिक्वायरमेंट होगा क्योंकि उन्हें मीडियम चाहिए फीमेल गैमेट तक पहुंचने का। क्लियर? लेकिन हो सकता है फर्टिलाइजेशन इवेंट फीमेल की बॉडी के अंदर ही हो रहा हो। अब मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूं। पहला देखते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। यहां पर अगर सिनगैमी हो रहा है आउटसाइड द बॉडी तो आप एग्जैक्टली यही लिख कर आएंगे, एग्जाम में पूछा जाएगा it is happening outside the body. ऐसे मोस्ट एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स में, एल्गी में, एम्फीबियंस में होता है, फिशेज में भी होता है। एम्फीबियंस का एग्जांपल मैंने फ्रॉग का ऑलरेडी बता दिया। फिशेज में भी इस तरीके से एग सेल हो गया और मेल गैमेट्स हो गए, ये बाहर पानी में फर्टिलाइज करेंगे और फर्टिलाइजेशन से एग बनेंगे और वो बॉडी के बाहर ही बन रहे हैं। इसका डिसएडवांटेज जरूर आपसे पूछा जा सकता है वन मार्क में कि आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि explain the external fertilization event with an example and give one disadvantage. Disadvantage simple है, देखो यहां पर जब एग्स आपके बाहर है, एग सेल बाहर है और मेल गैमेट बाहर है, तो फर्टिलाइजेशन बाहर हुआ तो एग सेल में जब फ्यूजन हुआ स्पर्म सेल का, let us suppose animal की बात कर लेते हैं, तो ऑब्वियसली बात है एक प्रॉपर जाइगोट बनेगा, और ये जो जाइगोट बनेगा इससे क्या डेवलप होगा अल्टीमेटली अंदर एग बनेगा, कॉमन सेंस। ये एग जो होगा इसके अंदर एम्ब्रियो होगा। अब embryo at the end hatch out करेगा और बाहर आएगा, कम आउटसाइड। तो ये एग्स जो बनेंगे ना, ये एग्स जो बनेंगे ये एक्सट्रीमली क्या है, वल्नरेबल है। ये बहुत ही ज्यादा वल्नरेबल है क्योंकि प्रेडेटर्स घूम रहे होते हैं और ये प्रेडेटर जो होते हैं इन एग्स पर जिंदा होते हैं। तो ऐसी चीज से बचने के लिए ये पता है क्या करते हैं ऑर्गेनिजम्स, ये इतने large number of eggs produce करते हैं, इतना ज्यादा नंबर ऑफ यहाँ पर एग्स होते हैं कि कुछ मर भी गए तो भी प्रॉब्लम नहीं है। जबकि आप देखेंगे कि ह्यूमन के केस में देखिए कि एक बेबी मैक्सिमम ट्विंस हो सकते हैं, तो एक या दो बेबी फीमेल की वूम में डेवलप करेंगे और यहाँ पर हंड्रेड्स ऑफ ऐसे एग्स प्रोड्यूस होंगे जिसमें से कुछ तो इतने ज्यादा वल्नरेबल हैं कि प्रेडेटर उन्हें खा जाएंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये रहा आपका टॉपिक एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। इसके रिस्पेक्ट में डेफिनेशन, इसका एग्जांपल बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से इसको प्रिपेयर करके एग्जाम में जाना है। I know ये इजी है, ये बहुत इजी लगता है और हमें लगता है ये तो आ गया, ये तो हम कर ही लेंगे, लेकिन फिर भी ध्यान से एक बार डेफिनेशन को देख करके जरूर जाएं ताकि एग्जाम में आए तो हम एग्जैक्ट डेफिनेशन जो एक्सपेक्टेड होती है वो लिखें। डन। इंटरनल फर्टिलाइजेशन की बात करें तो आप बोलेंगे सिनगैमी। सिनगैमी मतलब फर्टिलाइजेशन, जो जाइगोट बन रहा है वो inside the body of the organism बनता है। एग्जाम्पल हो गए बर्ड्स, मैमल्स, फंगस, या फिर आपके मैंने आपको टेरिडोफाइट्स और ये ब्रायोफाइट्स भी बताए हुए हैं। ठीक है, अल्टीमेटली जो मेल गैमेट्स हैं वो रिलीज करेंगे बहुत ज्यादा close to the female gametes. Male gametes को सबसे पहली बात तो जो रिलीज होगा वो बहुत ही क्लोज प्रॉक्सिमिटी में होगा फीमेल गैमेट्स के, ऐसे कहीं भी रिलीज नहीं हो सकते। एंड इनको मूव करना पड़ेगा फीमेल गैमेट्स की तरफ, so they have to be very much motile. ठीक है, और फिर जाकर जब वो फ्यूज करेंगे तो जाइगोट बनेगा। समझ में आया? तो ये आपका हो गया एग्जाम्पल के साथ इंटरनल फर्टिलाइजेशन, जहां जाइगोट का फॉर्मेशन इनसाइड दी बॉडी होगा। डेवलपमेंट कहां होगा इसकी बात नहीं हो रही अभी, अभी सिर्फ फर्टिलाइजेशन इवेंट की बात हो रही है। डेवलपमेंट जब आएगा तब मैं आपको बताऊंगा एम्ब्रियोजेनेसिस टॉपिक। ये आपका हो गया इंटरनल फर्टिलाइजेशन। अब क्या होता है, कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो डेवलप करते हैं विदाउट फर्टिलाइजेशन। अब आप इसमें जो है सोच में पड़ जाएंगे कि सर जब फर्टिलाइजेशन ही नहीं हुआ तो ऑर्गेनिज्म डेवलप कैसे कर गया, मतलब मेल और फीमेल गैमेट का क्या हुआ, फ्यूजन नहीं हुआ है, फ्यूजन हुआ ही नहीं है। तो ये डेफिनेशन आप याद रखेंगे कि जब जाइगोट का फॉर्मेशन हो रहा है विदाउट दी फर्टिलाइजेशन, उसे हम कहते हैं, इस तरीके के रिप्रोडक्शन मेथड को हम कहते हैं पार्थिनोजेनेसिस। ऐसे ऑर्गेनिज्म को जो हम डेवलप करेगा उसे बोलेंगे पार्थिनोजेनिक ऑर्गेनिज्म। ऐसा कहां होता है? कुछ हनी बीज में होता है, हनी बीज में ये देखा जाता है। रोटिफर्स एक माइनर फाइलम है, इसमें भी कुछ ग्रुप्स होते हैं, ऑर्गेनिजम्स होते हैं। लिजर्ड्स में हो सकता है ये, और भी एग्जांपल्स हैं, ठीक है।
तो सर सोचने वाली बात यह कि विदाउट फर्टिलाइजेशन हो रहा था कौन सा पार्ट डेवलप कर रहा होगा? देखो एग सेल जो है ना, एग सेल जो ओव्यूल हो गया, यही डायरेक्टली डेवलप कर जाएगी इंडिविजुअल में। फर्टिलाइजेशन स्टेप यहां पे मेल गैमेट की जरूरत ही नहीं, मेल गैमेट चाहिए ही नहीं, खत्म। ठीक है, तो इस तरीके के इवेंट को हम बोलते हैं पार्थेनोजेनेसिस। मैं इस टॉपिक को आपको अच्छे से समझाऊंगा इस डायग्राम के थ्रू। कभी-कभी स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम हो जाती है कि सर मतलब कैसे हो गया ऐसा ये, है ना, तो डायग्राम के थ्रू आपको समझाऊंगा, अच्छे से समझ में आएगा। ये मान लीजिए मेल भी है, ठीक है, ये एक मेल भी है और यहाँ पर जो है ये एक क्वीन दिखाई हुई है। जो क्वीन कैसे दिखाई हुई है, लेट अस सपोज ये आपकी बड़ी सी क्वीन है, ठीक है। तो आपको क्या कह सकते हैं हम कि क्वीन जो होती है वो टू एन कंडीशन में होती है और क्वीन जो है एक्स सेल प्रोड्यूस करेगी, ऑब्वियस सी बात है। एक्स सेल कैसे होंगे, एन नंबर होगा उनका, हैप्लॉइड होंगे वो, हैप्लॉइड डिप्लॉइड ऑलरेडी बता दिया आपको। यहां पर जो है मियोसिस होगा और मियोसिस होने के बाद एक्स सेल्स बन गए, इन एक्स सेल्स का फ्यूजन होगा तो मेल भी जो है वो स्पर्म सेल्स प्रोड्यूस करेंगे और यहां से एक्स सेल जब, अ, मतलब प्रोड्यूस होंगी तो फर्टिलाइजेशन इवेंट होगा। फर्टिलाइजेशन इवेंट के बाद डिपेंड करेगा कि क्वीन बनेगी या वर्कर बनेंगे, और दोनों ही क्या हो गए, टू एन कंडीशन हो गए। इस तरीके का तो प्रोसेस हो गया सिनगैमी का, फर्टिलाइजेशन वाला। लेकिन एक और तरीका है यहाँ पर, दूसरा तरीका ये है कि यहाँ पर जो मेल्स बनेंगे, वर्कर्स क्या है, वर्कर्स फीमेल्स होती हैं, वर्कर्स फीमेल्स होती हैं, क्वीन तो फीमेल है ही, लेकिन जो मेल बनते हैं ना, वो मेल्स जो होते हैं उन्हें हम ड्रोन्स कहते हैं और उनका जो डेवलपमेंट होता है वो पार्थेनोजेनेसिस से होता है विदाउट फर्टिलाइजेशन। ये आपका जो एग्जाम्पल हनी बीज का है उसमें मेल ड्रोन्स का जो बनना है ये हो रहा है पार्थेनोजेनेसिस मेथड से। यहां पर जो फीमेल एग सेल है देखो एन कंडीशन में है और ये डेवलप कर जाती है into male without fertilization. This is one of the examples. मैंने इसीलिए इस फोटोग्राफ को लिया अच्छे से ताकि आपको समझ में आए। तीन तरीके के यहाँ पर हनी कॉम्प में, अ, जो है वर्कर्स होती हैं, बीज होते हैं, मतलब बेसिकली जो वर्कर्स होती हैं, क्वीन होती है और ड्रोन्स होते हैं, ड्रोन मेल्स होते हैं। मेल्स जो होते हैं वो इस तरीके के होते हैं कि वो अल्टीमेटली विदाउट फर्टिलाइजेशन पार्थेनोजेनेसिस से बनते हैं। ऐसे ही कुछ लिजर्ड्स या कुछ और भी तरीके की बर्ड्स इस तरीके का फर्टिलाइजेशन कर सकती हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये टॉपिक जो फर्टिलाइजेशन का है ये समझ में आया। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे पोस्ट फर्टिलाइजेशन के events and then hence the chapter will be finished. Okay students.